तो इसमें लोग बात करने वाले जो कि आपका स्मार्टफोन है, यदि मान लीजिए आप उसे खो दिए हैं, वह स्मार्टफोन यहाँ पर मिल नहीं रहा है, कहीं पर गिर गया है, ऐसे में यहाँ पर आपको लगता है कि वह स्मार्टफोन यहाँ पर चोरी हो चुका है और आप उसे यहाँ पर ब्लॉक करवाना चाहते हैं चाहते हैं उसमें कोई भी यहाँ पर सिम डाल करके उस स्मार्टफोन को यूज ना करें। जितने भी यहाँ पर नेटवर्क प्रोवाइडर होते हैं जैसे कि एयरटेल, जियो, वोडाफोन या फिर मान लीजिए जितने भी होते हैं वह उन स्मार्टफोन को यहाँ पर नेटवर्क प्रोवाइड ना करें तो उसे आपको यहाँ पर ब्लॉक करवाना होगा। जी यहाँ पर तो सिंपली आप उसे ब्लॉक करवा देंगे तो कोई भी यहाँ पर इस स्मार्टफोन को यूज़ करते हुए यहाँ पर नेटवर्क को एक्सेस नहीं कर पाएगा और यहाँ वह स्मार्टफोन एक डब्बा की तरह बन जाएगा। तो ऐसे में आप ऐसा करना चाहते हैं तो क्या चीज़ आपको यहाँ पर करना होगा। जी यहाँ पर तो यदि मान लीजिए वह स्मार्टफोन बाद में आपको मिल जाता है तो सिंपली उसे आप अनब्लॉक भी करवा सकते हैं। तो बात करते हैं किस तरह से यदि मान लीजिए आपका स्मार्टफोन चोरी हो गया तो उसे ब्लॉक करवाना है। तो ब्लॉक करवाने के लिए सिंपली आपका जो कि ब्राउज़र होता है वहाँ पर सर्च करना होगा सी ई I R. जी यहाँ पर तो सिंपली इतना सर्च करने के बाद C E I R dot com search करना होगा। यहाँ पर तो यह एक वेबसाइट है जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट का वेबसाइट है और जितने भी यहाँ पर मोबाइल फ़ोन यहाँ पर परचेज होते हैं या फिर बाय होते हैं या फिर मान लीजिए जितने भी जो कि आपका स्मार्टफोन होता है उसमें आपने कभी न कभी I M E I number जरूर देखा होगा, तो उसके जरिए यहाँ पर आइडेंटिफाई किया जाता है और उस स्मार्टफोन को यहाँ पर ब्लॉक भी कर सकते हैं उसके जरिए। जी यहाँ पर तो बात करते हैं क्या प्रोसेस है, कैसे आपको ब्लॉक करना है। तो इतना सर्च करने के बाद फर्स्ट में जो कि वेबसाइट आएगा उसे आपको विजिट करना होगा और विजिट करने के बाद यहाँ पर आपको दूर संचार विभाग देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि जो कि आपका सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्ट्रेशन है। तो यहाँ पर देखने के बाद सिंपली आपको एक फॉर्म देखने के लिए मिल जाएगा, आपको देखने के लिए मिल जाएगा लिस्ट, जहाँ पर ब्लॉक और अनब्लॉक, इसके अलावा यहाँ पर और स्टोलन यानी कि चोरी हुआ फ़ोन या फिर मान लीजिए खो दिए हैं और आप चेक कर सकते हैं। यदि मान लीजिए आपने कुछ रिपोर्ट डाला है किसी भी स्मार्टफोन को ब्लॉक करने के लिए तो आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं, उसका यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक हुआ है। यहाँ पर तो सिंपली आप फर्स्ट में आए हैं, ब्लॉक करवाना चाहते हैं तो ब्लॉक पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर यह पेज खुल जाएगा, यानी कि ये फॉर्म खुल जाएगा, इसको आपको फिलअप करना होगा। जी यहाँ पर तो इसे फिलअप करने से पहले सिंपली आपको पुलिस स्टेशन में एक कंप्लेंट डालना होगा जो कि आपका स्मार्टफोन है वह यहाँ पर चोरी हो चुका है। जी यहाँ पर तो यदि मान लीजिए जो कि आपका स्मार्टफोन है आप कंप्लेंट डालते हैं तो को पुलिस स्टेशन से आपको यहाँ पर एक कंप्लेंट नंबर मिलेगा और उसका एक हार्ड कॉपी मिलेगा। जी यहाँ पर तो उसे आपको यहाँ पर फोटो क्लिक करना होगा। तो इतना करने के बाद जो कि आपका काम होता है पुलिस स्टेशन में खत्म हो जाता है, वह पुलिस स्टेशन वाले आपका जो कि काम होता है वह करने लगेंगे और आपको इस वेबसाइट पर आकर के कंप्लेंट डालना होगा। तो कंप्लेंट डालने से पहले आपको यहाँ पर लिखना होगा जो भी आपका स्मार्टफोन है उसमें कौन सा फ़ोन नंबर आपने यूज किया था और उस स्मार्टफोन का आई नंबर आपको फिलअप कर देना होगा। और दूसरा जो कि आपका सेकंड I number होता है उसको भी आप डाल देना होगा। यदि मान लीजिए phone chori ho जाता है तो उसके बॉक्स पर भी आपको आई नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। तो इतना डालने के बाद सिंपली आपको नीचे की तरफ आ जाना होगा और जितने भी यहाँ पर वर्ल्ड में स्मार्टफोन बने हुए हैं सभी का आपको यहाँ पर कंपनी देखने के लिए मिल जाएगी, जैसे कि रियलमी, ओप्पो, वीवो या फिर मान लीजिए शाओमी, जितने भी हैं उन सभी का लिस्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस लिस्ट में आपको सर्च करके अपना जो कि कंपनी है जैसे कि ओप्पो, रियलमी, वीवो, तो सिंपली उसका यहाँ पर मॉडल नंबर इसमें डाल देना होगा और जो कि आपका यहाँ पर मॉडल नंबर होता है, जी यहाँ पर तो ब्रांड डालने के बाद मॉडल नंबर डालना होगा। तो उसके बाद जो भी स्मार्टफोन आपने परचेज किया तो उसका यहाँ पर बिल भी होगा आपके पास, तो उस बिल को भी आपको यहाँ पर फोटो क्लिक कर लेना होगा। जी यहाँ पर तो यहाँ पर अटैच करके अपलोड कर देना होगा। और अपलोड करने के बाद जो कि आपका पर्सनल डिटेल होता है उसे भी आपको यहाँ पर अपडेट करना होगा, यानी कि डालना होगा इसमें। जैसे कि आपका यहाँ पर नेम, एड्रेस, इसके अलावा यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर भी डालना होगा ओटीपी के लिए। तो इतना डिटेल आपको फिलअप कर देना होगा इससे यहाँ पर फॉर्म में। फॉर्म में फिलअप करने के बाद जो कि आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होता है वह कंप्लीट हो जाएगा और डिक्लेयर पर आपको क्लिक करके आपको सबमिट कर देना होगा। जी यहाँ पर तो सिंपली जो कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, जैसे कि कंप्लेन नंबर होता है, उसको भी आपको डालना होगा। और जो कि हमने बताया था फोटो आपको क्लिक करना होगा कंप्लेन का हार्ड कॉपी का, तो उसको भी आपको अटैच करके अपलोड कर देना होगा, जिससे कि यह आइडेंटिफाई हो जाएगा जो कि आप कंप्लेंट डाले हैं यह आप ही का स्मार्टफोन है और आप इसे यहाँ पर ब्लॉक करवाना चाहते हैं। इतना डालने के बाद जो भी आपका कंप्लेन होता है वो उसे सबमिट कर देना होगा और सबमिट करने के बाद आपके यहाँ पर कार्रवाई स्टार्ट हो जाएगा और जो भी स्मार्टफोन है उसे यहाँ पर ब्लॉक कर दिया जाएगा। और जब कोई भी कोई भी यूजर उसमें यहाँ पर सिम डालेगा तो उसे यहाँ पर ट्रैक करके उसका यहाँ पर लोकेशन जनरेट किया जाएगा। और जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर हैं वह सभी यहाँ पर बहुत ही आसानी से हेल्प करेंगे उस स्मार्टफोन को ट्रैक करने में। तो कुछ इस तरह से आप उस स्मार्टफोन को यहाँ पर ब्लॉक करवा सकते हैं। यदि मान लीजिए आप उसे यूज नहीं करना चाहते हैं, वह चोरी हो गया, तो आप बहुत ही आसानी से कुछ इस तरह से कंप्लेंट डाल सकते हैं उसे ब्लॉक करवाने के लिए। यदि मान लीजिए जो कि आपका स्मार्टफोन है वह खो गया था और बाद में मिल गया है और आपने कंप्लेंट में डाल दिया तो उसे अनब्लॉक करवा सकते हैं दोस्तों। इसमें आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है अनब्लॉक का, तो उसमें जा कर के बहुत ही आसानी से अनब्लॉक कर सकते हैं। तो इसी तरह से और जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट video में।